इस सत्र में हम जिस विशे को कवर करने जा रही हैं वह है एथनौल तथा एथनौइक अमल एथनौइक असेड कई कार्बन योगिक हमारे लिए अम्मूल्य हैं लेकिन इस सत्र में हम दो व्यावसाइक रूप से महत्वपूर्ण योगिकों के गुणों का अध्ययान करेंगे एथनौल तथा एथनौइक अमल एथनौल कक्ष के ताब पर द्रव अवस्था में होता है सामान्य तह एथनौल को आल्कोहॉल कहा जाता है तथा ये सभी आल्कोहॉली पेयपदार्थों का महत्वपूर्ण अव्यव होता है इसके अतिरिक्ट ये एक अच्छा विलायक है इसलिए इसका उपयोग टिंक्चर आयोडीन, कफ सिरप, टॉनिक आधी जैसी ओशदियों में होता है। एथनॉल को किसी भी अनुपात में जल में मिलाया जा सकता है। तनु एथनॉल की थोड़ी सी भी मात्रा लेने पर नशा आ जाता है। हाला कि अलकोहल पीना निंदनीय है, लेकिन समाज में बड़े पैमाने पर प्रचलित है। लेकिन शुद्ध एथनॉल, परिशुद्ध अलकोहल की थोड़ी सी भी मात्रा घा तक सिद्ध हो सकती है। काफी समय तक अलकोहल का सेवन करने से स्वास्थ्य संबंधी कई समस्याएं उत्पन्न हो जाती है। अब हम एथनॉल की अभीक्रियाओं पर चर्चा करेंगे। 1. सोडियम के साथ अभीक्रिया अलकोहल सोडियम से अभीक्रिया कर हाइडरोजिन गैस उत्सरजित करता है। एथनॉल के साथ अभीक्रिया में दूसरा उत्पाद सोडियम एथोक्साइड बनता है। 2. असंत्रिप्ट हाइडरोकार्बन बनाने की अभीक्रिया 443 के तापमान पर एथनॉल को अधिक्य सांद्र सल्फियूरिक अमल के साथ गर्म करने पर एथनॉल निर्जली करण होकर एथीन बनता है इस अभिक्रिया में सल्फियूरिक अमल निर्जली कारक के रूप में काम करता है जो एथनॉल से जल को अलग कर देता है एथनोईक अमल को सामान्यतह आसिटिक अमल कह जाता है तथा ये कार्बोकसिलिक अमल समूह से संबंधित है आसिटिक अमल के 3-4 प्रतिशत विलयन को सिर्का कहा जाता है एवं इसे आचार में परिरक्ष के रूप में इस्तमाल किया जाता है शुद्ध एथनोईक अमल का गलनांक 290 क होता है और इसलिए थन्डी जलवायू में शीट के दिनों में ये जम जाता है इस कारण इसे ग्लैशल एसिटिक अमल कहते हैं कार्बॉक्सिलिक अमल कहा जाने वाला कार्बनिक योगिकों के समूह के अभेलक्षन इसकी अमलियता होती है हाला कि खनेज अमलों के विपरीद कार्बॉक्सिलिक अमल दुर्बल अमल होते हैं खनेज अमल जैसे हाइडोकलोरिक अमल पूरी तरह आयनी क्रित हो जाते हैं। अब हम एथनोईक अमल की रासायनिक अभिक्रियाओं पर चर्चा करेंगे। 1. एसिटी करन अभिक्रिया एस्टर मुख्य रूप से अमल एवम अल्कोहॉल की अभिक्रिया से निर्मित होते हैं। एथनोईक अमल किसी अमल उत्प्रेरक की उपस्थिती में परिशुद्ध एथनॉल से अभिक्रिया करके एस्टर बनाते हैं। सामान्य तह एस्टर की गंध मृदू होती है। इसका उप्योग इत्र एवम स्वाद उत्पन करने वाले कारक के रूप में किया जाता है। लवण होते हैं। 2. चारक के साथ अभिक्रिया। खनेज अमल की भाती एथनॉइक अमल सोडियम हाइड्रोकसाइड जैसे चारक से अभिक्रिया करके लवण सोडियम एथनॉइट या सोडियम एसेटेट तथा जल बनता है। 3. कार्बोनेट तथा हाइड्रोजन कार्बोनेट के साथ अभिक्रिया। एथनॉइक अमल कार्बोनेट एवं हाइड्रोजन कार्बोनेट के साथ अभिक्रिया करके लवण कार्बन डायोकसाइड एवं जल बनाता है। इस अभिक्रिया से उत्पन लवण को सोडियम एसेटेट कहते हैं। दोस्तों इस वीडियो में हमने एथनॉल तथा एथनॉक अमल एथनॉल और एथनॉक आसिड के बारे में अध्ययन किया